आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरूद कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशस डिश में उंके साथ शेर करो तो आज में लेके आई हूँ एक सूपर हेल्दी सालेट जो की है प्रोटीन सालेट बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेट के लिए एक बाउल में लेंगे बॉयल चने इसको मैंने साथ से आठ गंटे सोक करके बॉयल कर लिया है दीजारक ग्रेट सोर्स ओ वेजटेरियन प्रोटीन सालेक बनाने के लिए इनको एक बाउल में डालेंगे इनको हमें उतना ही बॉयल करना है कि इनकी ऊपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगभग दो कप चने लिये हैं अब हम डाल रहे हैं अनदर रिच सोर्स ओ प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सबको पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे वन कब चॉप टमैटोस इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने सालेट के अंदर चॉप ट अनियन्स उसके बाद बिना चिले नाइसली कट अन डाइस्ट क्यूकंबर विच इस अ गुट सोर्स ओ फाइबर अब हम डालेंगे रोस्टिट पीनट्स अगेन विच गिब्स उस हाई प्रोटीन एन हेल्दी फाट उसके बाद डालेंगे स्ट्राउट्स ये अंकुरित मोंग डाल मैंने मार्केट से लिये हैं आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक रात धिको के दिन भर सूती कपड़े में लपेट कर रखें आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी प्रोटीन की मातरा और बढ़ जाती है लास्ली डालेंगे इसमें फ्रेशली चॉप्ट कोरियंडर लीज यानि की धनिया पत्ता अब बनाएंगे हम इसके लिए सीजनेंग उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच ओलेव ओल ये ओल डालना ओप्शनल है आप चाहें तो ना डालें ये सालेट को थोड़ा ग्लॉसी लुक देता है अब लेंगे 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 लिए बनाएंगे उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक, आदा चमच काला नमक, एक चमच चात मसाला, और आदा चमच बुना हुआ जीरा थोड़ी सी काले मिट्स टेस्ट के लिए एंड हां, ब्लाक पैपर इस अल्सो गुड़ सोर्स ओफ आइरन अपनी सीजनिंग को अब हम अच्छे से मिला लेंगे, इससे हमारा सालेट बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और उपर से डालेंगे फाइनली चॉप्ट ग्रीन चिली, यहाँ पर मैंने दो छोटी-छोटी हरीमिर्च ली है अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सीजनिंग के फ्लेवर हमारे सालेड में अच्छे से मिक्स हो जाएं एक चीज का ध्यान रखें कि हमें सभी वेजटेबल्स लगभग चने के साइज के ही कट करने हैं और चोली के साथ-साथ इसमें आप स्प्राउटेट काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा कॉंटिनेंटल टेस्ट देना है तो इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं तो लो हमारा प्रोटीन सालेड बनके तयार है फील फ्री तो अड़ वट्यवर यू लाइक जैसे की ड्राइ फ्रूट्स, फ्रूट्स, पॉमीगरिड जो भी सबजी है फ्रूट्स आप पसंद करते हैं आप इस सालेड के अंदर डाल सकते हैं हमारा हाई-on प्रोटीन सालेड बनके तयार है चलो इसको टेस्ट करते हैं कि यह बना कैसा जब भी आप सेलेट का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्ट लेस होगा पर इस सेलेट के साथ ऐसा बिलकुल लेंगे क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खुब चटपटा टेस्स दे देता है आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, खुद खाएं और दूसरों को भी खिलाएं और जब आप इसको बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चनल आशिमास किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अपलोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंडिल दें टेक केर गुडबाई एंड हापी कुकिंग विद आशिमास किचन